Hello friends, welcome to online Adda for study, one step ahead for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि शिक्षक भर्ती हो या फिर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती या अन्य किसी भी शिक्षक भर्ती की कोई अपडेट होती है तो सबसे पहले आप सभी को प्रोवाइड कर दी जाती है online Adda for study channel के माध्यम से। सुबह दोस्तों आप सभी के बीच आज नहीं हो पाया, उसका कहीं ना कहीं तो प्रॉब्लम ये भी थी कि दोस्तों यूपी टेट आने वाला तो थोड़ी सी उसकी तैयारी में बिजी था। और दूसरी अगर बात करूँ दोस्तों तो मैं आप सभी को ये भी बता देना चाहता हूँ कि कोई खास अपडेट भी नहीं थी। अगर उनहत्तर हज़ार को लेकर कोई अपडेट होती तो हम सबसे पहले आप सभी के सामने जुड़ जाते। इसका कोई कंसर्न नहीं कि चाहे हम टेट की प्रिपरेशन कराएं या फिर किसी भी चीज़ की, अगर अपडेट होगी तो आप सभी को हंड्रेड परसेंट प्रोवाइड की जाएगी। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आप सभी को लेटेस्ट वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो फिलहाल की दोस्तों लेटेस्ट अपडेट आप सभी के सामने मैं लेकर के आया हूँ टेट अपीयरिंग मामला। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी बड़ा मामला था। पचास हज़ार से ज़्यादा दोस्तों शिक्षकों के यहाँ पे कहीं ना कहीं जो तलवार लटकी हुई थी उनकी दोस्तों खुशखबरी उनके लिए है कि सुप्रीम कोर्ट ने नई दिल्ली दोस्तों टेट अपीयरिंग परसुइंग मामले पर इलाहाबाद हाई कोर्ट के आदेश को सुप्रीम कोर्ट ने बिल्कुल रद्द कर दिया है। अब आप किसी भी सेमेस्टर में हैं, अगर आप टेस्ट टेट पास अभ्यर्थी सर्टिफिकेट आपको माना जाएगा। हर बार ऐसा आप सभी को देखने के लिए मिल रहा होगा, अगर हाल ही में किसी ने टेट दिया होगा, अगर आपका सेकंड या थर्ड सेमेस्टर चल रहा है तो उसके बीच अगर आपने टेट किया है तो आपको वहाँ से सर्टिफिकेट नहीं मिलता था। लेकिन अब दोस्तों आप सभी को यहाँ पर मिलेगा आने वाले समय में। लेकिन यहाँ पर दोस्तों बड़ी जीत उनके लिए जो कार्यरत शिक्षक थे उनके लिए दोस्तों काफ़ी बड़ी यहाँ से जीत निकल कर के आ रही है। सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के उस निर्णय को खारिज कर दिया है जिसमें इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सिर्फ प्रशिक्षण बीटीसी के बाद वाले टीईटी को ही वैध घोषित किया था। तो दोस्तों अब कहने का मतलब है कि सभी कार्यरत जो दोस्तों काम नौकरी कर रहे हैं शिक्षकों के लिए, अब उनके ऊपर से पूर्णतः अब जो संकट है वो हट चुका है। तो काफ़ी बड़ी सब जो दोस्तों आपके लिए खुशखबरी, आप सभी को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं, क्योंकि यूपी में दोस्तों काफ़ी बड़ी संख्या के अंदर दोस्तों सहायक अध्यापकों के भविष्य के ऊपर दोस्तों तलवार लटकी हुई थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने यूपी के सहायक शिक्षकों के लिए बड़ी राहत दे दी है। यहाँ से दोस्तों उन, उनके बीच में काफ़ी बड़ी अपडेट निकल करके आ रही है। बाकी शाम तक दोस्तों इसका ऑर्डर अपलोड हो जाएगा, जैसे ही ऑर्डर होगा बाकी की चीज़ें आप सभी को उसके अंदर प्रोवाइड कर दी जाएंगी। तो फिलहाल दोस्तों आप सभी के सामने टेट अपीयरिंग मामले को लेकर बिल्कुल यहाँ पे आ चुका है। अब आपको दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर बात करें सरकार की स्पेशल अपील को लेकर, दो दिन से देख रहा हूं दोस्तों बार बार एक ही लोग जो है कहीं ना कहीं बार बार बोलने की कोशिश कर रहे हैं, कई पोस्ट के माध्यम से बोल रहे थे, कई लोग बोल रहे हैं यूट्यूब के जरिए से। कुछ लोगों का ये कहना है कि क्या सरकार की स्पेशल अपील कमज़ोर है। देखो सरकार की स्पेशल अपील जिन्होंने नहीं पढ़ी है उनको कमज़ोर लग सकती है, क्योंकि वो बिना पढ़े इस बात को समझ सकते हैं। क्या होता है कि हम किसी बातों को सुनते हैं और समझ जाते हैं। सेकंड थिंग इज दैट कि अगर आपको लगता है कि सरकार कुछ ऐसे दोस्तों ग्राउंड पेश कर देगी जो आउट ऑफ द वर्ल्ड जाकर के पेश हो जाएंगे, तो ऐसा तो है नहीं है, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो साठ पैंसठ लगाया गया था वो एग्जाम के बाद था।
तो सरकार अपनी दोस्तों जो चीज़ें वहाँ पर दे सकती है वही प्रोवाइड करेगी, ऐसा तो है नहीं कुछ भी जाकर के आप सभी को वहाँ प्रोवाइड कर देगी। सबसे पहली चीज़ मैं आप सभी को यहाँ बताना चाहूँगा, जो लोग कहते हैं कि सरकार के जो जो ग्राउंड है वो कमज़ोर है, कमज़ोर के क्यों कहते हैं पहले मैं आपको बता दूँ। तो यहाँ पे दोस्तों सरकार की स्पेशल अपील को लेकर अगर बात की जाए तो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूँ, जो सरकार ने अपनी स्पेशल अपील में इतना साफ किया, जो एम्प्लॉय को पावर होती है दोस्तों वहाँ पे उसने अपनी पावर को बिल्कुल डिस्क्राइब किया है। कोर्ट को ये बताने की कोशिश की है कि समय समय पर सरकार को ये हक होता है कि सरकार अपने तरीके से पासिंग मार्क्स में बदलाव कर सकती है, जो चीज़ बिल्कुल सही है। सरकार ने दोस्तों सिस्टमेटिक तरीके से अपनी अपील में जो है चीज़ें लिखी हुई हैं। सिर्फ अपील दायर करने से ये नहीं होता कि अपील दायर हो गई है तो उसके बाद अभी बहस होगी और बहस होने के बाद सब कुछ होगा। और इसमें इसको लेकर दोस्तों इलाहाबाद खंडपीठ के ऑर्डर पर भी उन्होंने बात की है कि उन्होंने कहा कि तीन महीने में इलाहाबाद खंडपीठ का ऑर्डर है कि वैकेंसी को कंप्लीट कराया जाए, लेकिन वहाँ पर यह भी लिखा गया है कि जो इलाहाबाद खंडपीठ का ऑर्डर है वो बिल्कुल भी उसके अंदर किसी भी तरीके का कोई पासिंग मार्क्स नहीं है, क्योंकि आप सभी को पता है पाँच तारीख को जो शासनादेश आया था उसके अंदर ये लिखा हुआ है कि उत्तीर्णांक होगा। अब उत्तीर्णांक जीरो तो नहीं हो सकता, इस बात को लेकर मैंने आप सभी को कई बार बोला भी है कि जीरो उत्तीर्णांक नहीं होता है। तो यहाँ पर दोस्तों सरकार ने अपने तरीके से अपनी जो अपील फाइल की है बिल्कुल ठीक है, उसमें कोई कंसर्न नहीं है, क्योंकि मैंने आप सभी को ये तो बोला है कि आउट ऑफ द वे जाकर कोई अपील में कुछ नहीं लिख सकते हैं, जो दोस्तों वैलिड चीज़ें वही लिखी जा सकती हैं, उसके बाद उसके ऊपर बहस होगी और बहस करने के बाद ही जो है सब कुछ क्लियर होगा। तो इस बात को लेकर बिल्कुल परेशान नहीं होना है कि सरकार की स्पेशल अपील कमज़ोर है। सरकार ने अपनी स्पेशल अपील के अंदर उनहत्तर हज़ार को अड़सठ हज़ार पाँच सौ को दोनों को अलग अलग डिफाइन किया है। और यहाँ पे ये वाली बात भी कही गई, जैसे सिंगल बेंच का ऑर्डर आया था लखनऊ बेंच को लेकर, जहाँ पे उन्होंने ये कह दिया था कि अड़सठ हज़ार पाँच सौ के तहत इसका जो पासिंग मार्क्स है सेम होना चाहिए। तो वहाँ पे उन्होंने एम्प्लॉय की पावर को डिस्क्राइब किया है कि एम्प्लॉय को पावर है कि किस जगह पर कितनी और किस तरीके से जो है पासिंग मार्क डिसाइड करना है और क्या क्या उनके पास अधिकार हैं। तो अपने अकॉर्डिंग अगर बात करें दोस्तों, इतना कोई ऐसी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है कि दोस्तों जो अपील है वो कमज़ोर है। अगर दोस्तों इस तरीके की भ्रामक जो पोस्ट आप सभी के सामने आती हैं या फिर इस तरीके की कोई वीडियो आती है तो उनको लेकर परेशान बिल्कुल मत होइए। बाकी दोस्तों आप, आप सभी को मैं बता दूं कि अभी पहली सुनवाई को लेकर कॉज लिस्ट जारी नहीं हुई है। जैसे ही कॉज लिस्ट जारी होगी आप सभी को बता दिया जाएगा, क्योंकि जैसे ही पहली सुनवाई होगी आप सभी को बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि इलाहाबाद खंडपीठ के अंदर आखिर होने वाला क्या है। क्योंकि अगर दोस्तों डिपेंड करता है इलाहाबाद खंडपीठ के ऊपर कि क्या दोस्तों वो इलाहाबाद में सुनवाई होना चा-, करवाना चाहते हैं या फिर दोस्तों वो जो है लखनऊ बेंच के ऊपर अपना रिलाई करेंगे दोबारा से, जैसे सिंगल बेंच में किया था। जो भी होगा जैसा भी होगा दोस्तों आप सभी को यहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाएगी लेटेस्ट अपडेट। तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आप सभी को लेटेस्ट वीडियोज के नोटिफिकेशंस मिलते हैं। So guys thank you, thank you for watching this video.